हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका GNB Classes में। आज की class में बात करेंगे C++ के अंतर्गत व्हाट इज ओप्स, यानी कि object oriented programming की। आखिर object oriented programming है क्या और क्यों स्टूडेंट्स को इतना कठिन लगता है, आज इस वीडियो में हम पूरा क्लियर करने वाले हैं। ओप्स अगर आपने समझ लिया, जावा programming में भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी और किसी भी तरह की programming लैंग्वेज में कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि सभी तरह की programming लैंग्वेज object oriented ही होती है। class और ऑब्जेक्ट स्टूडेंट को बहुत परेशान करते हैं, लेकिन अगर आप ये अच्छे से समझ लेते हैं आज class और ऑब्जेक्ट के बारे में, मुझे नहीं लगता आपको कभी programming दिक्कत आएगी। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है class and object, इसलिए मैं इसको बड़े आराम से और ध्यान से आपको कंप्लीट करवाऊंगा। तो चलिए सबसे पहले आज पहले दिन हम ओप्स की बात कर लेते हैं C++ में। सी, C++ की सीरीज चल रही है, सी की सीरीज लगभग कंप्लीट हो चुकी है, C++ स्टार्ट हो चुका है। C++ के सेकंड वीडियो है, पहले वीडियो में हमने थोड़ा बहुत इंप्लीमेंटेशन करना सीखा था C++ का। आज हम C++ में ओप्स के कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। ओप्स का मीन्स होता है object oriented programming. Object oriented programming क्या होती है, देखिए मैंने आपको बीच में ही बताया था। ऑब्जेक्ट programming का मतलब होता है कि आप किसी भी प्रोग्राम को, जो भी आप देख रहे थे अभी सी लैंग्वेज में, जैसे कि मान लीजिए सम का प्रोग्राम था, तो आप इंट ए बी दो वेरिएबल्स लिखते हैं, फिर आप प्रिंट एफ स्कैन एफ लिखते हैं, फिर आप C equal to A plus B लिखते हैं, फिर गेट सी से प्रोग्राम क्लोज करते हैं। तो ये जो हमने लिखा ये हमारा एक प्रोग्राम था। इस तरह की programming को हम बोलते हैं प्रोसीजर programming लैंग्वेज। प्रोसीजर मतलब आप एक प्रोसीजर फॉलो कर रहे थे और आपने नंबर उसको सम कर दिया। सम के एग्जाम्पल्स की जगह आप कुछ भी लिखा सकते हैं, सिंपल इंटरेस्ट, सिंपल कैलकुलेटर या कोई भी एक प्रोग्राम। तो उसमें आप एक प्रोसीजर फॉलो कर रहे हैं, जैसे कि आने वाले आर्गूमेंट्स के लिए आप वेरिएबल डिक्लेयर कर रहे हैं, फिर उसके बाद वेरिएबल्स आएंगे, फिर आप उसको कैलकुलेट करेंगे और फाइनली आउटपुट को आप प्रेजेंट करेंगे। इस प्रोसीजर programming को हम बोलते हैं प्रोसीजर programming लैंग्वेज, जो कि सी लैंग्वेज है। C++ एक प्रोसीजर programming लैंग्वेज तो है ही है, प्रोसीजर programming तो है ही, और साथ ही साथ ये क्या एक object oriented programming लैंग्वेज भी है। अब object oriented programming का मतलब क्या होता है? प्रोसीजर programming लैंग्वेज में एक प्रॉब्लम है कि यहाँ एक ही फ्लो में काम करना होता है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में क्या करते हैं, हम code के सेट बना लेते हैं, ठीक है, code के सेट बना लेते हैं और इन सेट्स को हम अपने प्रोग्राम्स में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। यानी कि एक code ये रहा और दूसरा code एक और होगा जिसको हम दूसरे प्रोग्राम में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। इस तरह से हम ऑब्जेक्ट क्रिएट कर, ऑब्जेक्ट क्रिएट कर अपने प्रोग्राम को और ज़्यादा आसान बना सकते हैं और एक बहुत बड़ा प्रोग्राम बना सकते हैं कुछ ही देर में। साथ ही साथ यहाँ पे हमें और भी आसानी मिल जाती है, अगर किसी प्रोग्राम में कुछ code समझ में नहीं आ रहा या किसी एरर आता है तो हमें केवल और केवल उसी पार्ट पे फोकस करना होता है जिसमें प्रॉब्लम है। जबकि प्रोसीजर programming लैंग्वेज में आपको पूरे प्रोग्राम को स्टडी करना होता है। इसके एग्जाम्पल्स में मैंने पहले एक बार समझाया था, फिर से मैं एक बार बताता हूँ। जैसे मान लीजिए हमारे पास एक स्टोन, एक पत्थर है, उस पत्थर, पत्थर से मूर्तिकार को एक आकृति बनानी है, एक शेप बनानी है। अब मान लीजिए वो एक आकृति हो सकती है, एक इंसान की आकृति हो सकती है, डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम का उसे मूर्ति बनानी है, ठीक है, उस स्टोन से। तब वो छैनी हथौड़े से उसके मारना शुरू करेगा और स्टोन से एक आकृति बनाने की कोशिश करेगा।
अब उसने जैसे तैसे आकृति तो बनाई, लेकिन प्रॉब्लम ये कि वो अकेले ही काम कर पाएगा, क्योंकि उसे पता है कहाँ से क्या आकृति शेप्स निकालनी है। कोई दूसरा उसकी मदद नहीं कर सकता उस टाइम पे। क्यों? क्योंकि उसका एक फ्लो चल रहा है, उसे पता है कहाँ से हाथ निकलने, कहाँ से पैर। इस फ्लो को अगर या उसके दिमाग में जो स्ट्रक्चर बन रहा है उसी के आधार पर काम नहीं किया तो मूर्ति गलत बन जाएगी। तो यहाँ पे बहुत सारे लिमिटेशंस आ चुकी हैं। एक ही व्यक्ति बनाएगा तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा, ठीक है, बन तो अच्छी जाएगी लेकिन टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा। इससे बचाने के लिए हम क्या करें, स्टोन में ऐसा ना बना के हम दूसरे मटेरियल का यूज़ करें। मीन्स हम चाहें तो स्टोन का यूज़ भी कर सकते हैं, बट इस तरीके से बनाएं कि पैर अलग बनाएं, हाथ अलग बनाएं, ठीक है, सर अलग बनाएं, पेट अलग, हर एक पार्ट को अलग अलग बना लिया जाए। अभी अलग अलग पार्ट्स कौन बनाएगा, अलग अलग यूजर्स बना सकते हैं। बाद में इन सबको इकट्ठा करके जोड़ के हम एक कंप्लीट शेप बना सकते हैं। इससे क्या फ़ायदा होगा, इससे ये फ़ायदा होगा कि अगर आप एक टाइम पे एक व्यक्ति एक चीज़ बना रहा है, दूसरे टाइम पे वही व्यक्ति दूसरी चीज़ भी बना सकता है, मतलब दूसरा व्यक्ति। इसे ही बोलते हैं ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड। मतलब ये हमने छोटे छोटे ऑब्जेक्ट बना लिए और ऑब्जेक्ट बनाने के बाद हमने बाद में इनको इकट्ठा करके एक शेप बना दी। तो डायरेक्ट शेप बनाना और टुकड़ों में शेप बनाना दोनों में अंतर है। डायरेक्ट शेप बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम आपका लग रहा है और अगर इस बीच में या इसके बाद में आपकी शेप का कोई पार्ट ख़राब हो गया, एक हाथ ख़राब हो गया, तो पूरी पूरी मूर्ति डैमेज हो जाएगी। लेकिन object oriented programming language के अंदर आगे चल के मान लो कोई एक पार्ट ख़राब हो गया तो आपको कुछ भी नहीं करना, उस पार्ट को रिप्लेस करना है नए पार्ट के साथ। तो यही फ़ायदा होता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का, इसलिए सभी प्रोग्राम ऐसे बनाए जाते हैं। यानी कि मान लीजिए आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन बनानी है, तो उस छोटे से एप्लीकेशन में बनने वाले छोटे छोटे हिस्से प्रोग्राम के उन्हें अलग अलग डिजाइन किया जाता है, बाद में उन्हें इकट्ठा कर लिया जाता है। इससे कंप्लीट प्रोग्राम हमारे सामने देखने को मिलता है। अलग अलग क्रिएट करने के कारण ये अलग अलग लोगों द्वारा एक ही टाइप पे क्रिएट हो जाता है और प्रॉब्लम आने पे उस पार्ट को रिप्लेस कर दूसरा पार्ट उसकी जगह लगा दिया जाता है। इसलिए इसको हर जगह फॉलो किया जाता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग को। तो इतना आपको समझ में आया होगा। थोड़ा सा डेफिनेशन समझते हैं। Procedure programming is about writing procedure और function that perform operation on the data, जो मैंने ये बताया। प्रोसीजर प्रोग्रामिंग क्या है, किसके बारे में, एक प्रोसीजर लिखने के बारे में जो फंक्शंस की मदद से या प्रोसीजर की मदद से उस पर्टिकुलर डाटा पे कोई ऑपरेशन परफॉर्म करती है। वो ऑपरेशन कुछ भी हो सकता है, जैसे कि एडिशन या फिर कुछ भी। जबकि object oriented programming is about creating an object और content both data and function, यानी इन दोनों का कलेक्शन हम बना देते हैं ऑब्जेक्ट्स के थ्रू और फिर बाद में इनको हम कभी भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे एक बात हो रही है, टिप्स मिल रही है, the don't the don't repeat yourself DRY principle about reducing the repetition of code. कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो होती है वो ड्राई का कॉन्सेप्ट को फॉलो करती है। ड्राई का मीन्स होता है डोंट रिपीट योरसेल्फ, यानी कि कभी भी कोड को अपने आप को रिपीट नहीं करना चाहिए। ऑब्जेक्ट प्रोग्रामिंग इस चीज़ में काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। कोड द्वारा ना लिखना पड़े उसके लिए यहाँ पे हम क्लास और ऑब्जेक्ट की मदद से उसी मेथड को बार बार कॉल कर सकते हैं।
तो चलिए देखते हैं और हम बात करते हैं object programming के फ़ायदे क्या क्या हैं। तो OOPS is faster and easier to execute, मैंने फ़ायदे आपको समझा दिए। जब टुकड़ों में काम होगा अलग अलग जगहों पे तो नॉर्मल सी बात है फास्ट ही होगा और सरल भी होगा, क्योंकि एक व्यक्ति के ऊपर इतनी जिम्मेदारी नहीं है जितनी पहले थी। OOPs provide a clear structure of the program, बिल्कुल क्लियर स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलता है प्रोग्राम का, क्योंकि हमें पता है कौन सा पार्ट कहाँ क्या होना है। लेकिन अगर एक ही व्यक्ति काम कर रहा होगा उसके अंदर तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगी। OOPs help to keep the C++ code dry, do not repeat yourself. It made the code easier to maintain, modify and debug. Debug का मतलब होता है छोटी छोटी बग को हटाना, एरर्स को हटाना, डीबगिंग बोलते हैं। मॉडिफाई करना और मेंटेन करना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। वही सब बातें हो रही हैं जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले समझाई थी। OOPs make it possible to create full reusable application with less code and shorter development time. कम समय में कम code के साथ एक अच्छी एप्लीकेशन हम बना सकते हैं। यहाँ पे एक एग्जांपल समझते हैं class और object का। तो class क्या होती है, अब बात करते हैं class और object की। तो जो मैंने समझा है वो याद रखें। अब हम थोड़ा लैंग्वेज की टर्म पे C++ की भाषा में समझते हैं कि आखिर class और object किस तरह से काम करेंगे। तो देखिए class के एग्जाम्पल में फ्रूट क्या है, एक class है, और इसके object क्या होंगे, एप्पल, बनाना, मैंगो। जैसे कि मान लीजिए class ट्वेल्थ है, तो class ट्वेल्थ एक class है और इसके अंदर हर एक स्टूडेंट क्या है, object, ठीक है। ऐसे यहाँ पे एक class है कार, और हर एक कार कंपनी जो बना रही है वो क्या है, object. अब आप इस बात का ध्यान रखें, एप्पल भी अपने आप में एक class हो सकता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि एप्पल के भी इसके अंदर और भी object हो सकते हैं, ठीक है। ऐसी बनाना का भी एक class हो सकता है। जैसे कि मान लो मैंने बोला आपसे कीबोर्ड, तो कीबोर्ड क्या है, तो कीबोर्ड एक class है, ठीक है। कीबोर्ड एक class है, उसके object क्या होंगे, तो कीबोर्ड में मौजूद बटन क्या होंगे, एक object होंगे, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखें। अगर आप कीबोर्ड किस तरह से डिफाइन कर रहे हैं, या फिर कीबोर्ड के object हो सकते हैं क्या, कीबोर्ड की कंपनी, जैसे कि एच पी कीबोर्ड, लेनोवो कीबोर्ड। तो स्टूडेंट इसी में सबसे ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि थोड़ी देर पहले तो हम किसी चीज़ को object बोल रहे थे, फिर थोड़ी देर बाद उसको class बोलने लग जाते हैं। तो जो object होता है वो एक class भी हो सकता है, ठीक है। जैसे class ट्वेल्थ एक class है और स्टूडेंट क्या है, object. लेकिन अगर हम स्टूडेंट को class बोलेंगे तो वो गलत नहीं होगा, क्योंकि स्टूडेंट के अंदर भी और भी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि किसी भी सेट को, है ना, सेट को हम क्या बोलते हैं, class बोलते हैं, ऐसा ध्यान रखें। और उसके फिर object अलग अलग हो सकते हैं और object कुछ भी हो सकते हैं। एग्जाम्पल्स में आप कुछ याद रखें, जैसे कि फ्रूट के object apple, banana, mango, car के object वॉल्वो, ऑडी, टोयोटो, इस तरीके से हम बोल सकेंगे। जैसे मान लो मैंने यहाँ बना दिया पेन, तो पेन एक class और इसके object क्या होंगे, सेलो पेन, है ना, और मॉन्टेक्स पेन, इस तरीके से क्या होंगे, पार्कर पेन, ये क्या होंगे, इसके objects होंगे। तो classes and object are two main aspects of object in programming. Look at the following illustration to see the difference between the class and object. तो आपको डिफरेंस समझ में आ गए होंगे यहाँ पे class और object के अंदर। तो object का कलेक्शन ही class कहलाता है।
अब हम इसके अंदर बात करते हैं कि इस लैंग्वेज के अंदर हम कैसे class को क्रिएट करते हैं। यूज़ क्या है वो मैंने आपको समझा दिया, सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इसी कॉन्सेप्ट फॉलो करती हैं। थोड़ा सा हम देखते हैं इसका लिखने का तरीका क्या होता है। तो देखिए टर्बो के अंदर आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको लिखना होगा हैज़ इंक्लूड और I O stream S T R E A M dot H, I O stream dot H hash include, ये वैसे का वैसा है। इसके बाद आपको लिखना होगा यहाँ पे कॉन्यो डॉट एच, फिर आपको लिखना होगा यहाँ पे वॉइड मेन, मेन फंक्शन से आपका स्टार्ट होगा, ठीक है, और फिर अपना प्रोग्राम लिखते हैं। अब जब आप class की बात करते हैं तो class जो डिक्लेयर किया जाता है वॉइड मेन, वॉइड मेन से ऊपर किया जाता है, यानी कि आपको वॉइड मेन फंक्शन नहीं लिखना है और वॉइड मेन से यानी इंक्लूड एच कॉन्यो डॉट एच के बाद आपको class क्रिएट करनी है। class क्रिएट करने के लिए आप सबसे पहले देंगे class, ठीक है, class क्या है, कीवर्ड है, बिल्कुल ऐसे कैसा लिखना है। उसके बाद अपनी class से एक नाम देंगे, नाम आप कुछ भी दे सकते हैं, मैंने अभी नाम दे दिया ए class. और वैसे तो कोई नियम नहीं है, लेकिन ऐसा बोला जाता है, ऐसा कहा जाता है नेम कन्वेंशन में कि आप अपने class का वही नाम दें, आप अपने class का नाम जब भी दें तो उसका पहला लेटर कैपिटल कर दें, इससे उसकी पहचान हो जाती है वो class है। जैसे मान लो मैं class बना रहा हूँ स्टूडेंट नाम से, तो एस को मैं क्या कर दूंगा कैपिटल, ठीक है, इसलिए मैंने अभी यहाँ पे ए कैपिटल माना है, बाकी आप स्मॉल भी ले सकते हैं, ऐसा कोई रूल्स नहीं है, बस नेम कन्वेंशन है ताकि जल्दी से समझ में आ जाए। जैसे लूप में हम आई जे के यूज़ करते हैं, ठीक है, ऐसे ही हम फंक्शन में पैरामीटर्स में एक्स वाई जेड यूज़ करते हैं, ऐसे ही हम class के अंदर कैपिटल अक्षर का यूज़ करते हैं पहले एक लेटर को, बाकी आप बड़ा शब्द भी दे सकते हैं। तो class ए मैंने बनाई, अब class ए के हम बनाते हैं बॉडी। अब इस class ए के अंदर हम बनाएंगे मेंबर्स, तो class ए के मेंबर मैंने बनाए इंट, यहाँ पे मैंने ले लिया मान लिया ए और कोमा बी, मैंने दो ही मेंबर बनाए इसमें, और इसमें भी मैं मेथड नहीं बना रहा हूँ, मैं केवल मेंबर बना रहा हूँ और उसको मैंने कर दिया क्लोज। तो देखिए ये जो मैंने किया, ये मैंने class क्रिएट कर दी, ठीक है। और इस class के मेंबर को एक्सेस करने के लिए हमें यहाँ बताना पड़ेगा एक्सेस स्पेसिफायर, तो मैंने बता दिया पब्लिक और कॉलन। इसका मतलब ये होता है कि ए बी को प्रोग्राम के बाहर भी आसानी से यूज़ किया जा सकता है, इस बॉडी के बाहर भी यूज़ किया जा सकता है, क्योंकि हमने इसको पब्लिक डिक्लेयर कर दिया। प्राइवेट और प्रोटेक्टेड दो होते हैं, अभी हमने पब्लिक डिक्लेयर किया है, आगे हम प्राइवेट प्रोटेक्टेड को भी ध्यान से समझेंगे। तो हर एक वर्ड को आप समझ गए, ये कीवर्ड है, ये class का नाम है, ये class की बॉडी है और ये एक्सेस स्पेसिफायर है जो बता रहा है कि इसको कैसे एक्सेस कर सकते हैं, तो पब्लिकली एक्सेस कर सकते हैं। इंट डेटा टाइप है और ये भी क्या है, इसके मेंबर्स हैं, यानी एक तरह से वेरिएबल ही है, लेकिन class ए के मेंबर्स हम इन्हें बोलेंगे, या इन्हें हम बोल सकते हैं क्या, एट्रीब्यूट्स। क्या बोलेंगे, एट्रीब्यूट्स, ठीक है, एट्रीब्यूट्स हो गए। अब हम अब वापस से स्टार्ट करते हैं हमारा मेन प्रोग्राम वॉइड मेन। अब वॉइड मेन यहाँ आएगा, वॉइड मेन आने के बाद अब लगाएंगे हम बॉडी, और फिर यहाँ पे हम क्या बनाएंगे, class का ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट कैसे क्रिएट करते हैं, तो बहुत आसान है, आप class का नाम लिखें, स्पेस देखने के बाद कुछ भी एक नाम दे दें तो वो ऑब्जेक्ट हो जाएगा। मेरे केस में मैंने नाम दे दिया ओ वन, ओ वन एक ऑब्जेक्ट बनाया और उसको कर दिया टर्मिनेट। अब ओ वन से, ओ वन से मैं ए के कुछ भी वैल्यू डिफाइन कर सकता हूँ, जैसे मैंने दे दी फाइव, ओके। फिर ओ वन से मैंने बी की वैल्यू डिफाइन कर दी सिक्स, ठीक है। डॉट से हम इसको एक्सेस कर पाते हैं objects के थ्रू अपने मेंबर्स को। तो देखिए यहाँ पे मैं लिखता हूँ सी आउट, और मुझे इन दोनों को मान लो ऐड करना है तो मैं लिखूंगा O one dot A plus O one dot B terminate, और यहाँ पे हम लिखेंगे गेट सी एच। इस ब्रैकेट को आप यहाँ नहीं नीचे क्लोज करेंगे। तो देखिए ये मेरा प्रोग्राम बन चुका है C++ में ऑब्जेक्ट और class की मदद से। तो इस वाले हिस्से में जो मैंने किया, ये मैंने क्रिएट किया ऑब्जेक्ट, ठीक है, क्रिएट क्या किया मैंने, ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, और यहाँ पे ऑब्जेक्ट की मदद से मैंने दोनों वैल्यू को एक्सेस किया ए और बी, जो कि किसके मेंबर थे, class ए के। ए ओ वन किसका ऑब्जेक्ट था, class ए का, इसलिए ये एक्सेस हो पाए। अगर मान लो ये class का ऑब्जेक्ट नहीं होता ओ वन, तो ये बी को एक्सेस नहीं कर पाता, क्योंकि इस class के ऑब्जेक्ट ही इसके मेंबर को एक्सेस कर सकते हैं, और मेंबर्स क्या है, एट्रीब्यूट्स हैं, गुण। मैं अगर आपको इसमें दिक्कत लग रही है तो मैं आपको एक टेबल बना के class और ऑब्जेक्ट को एक बार अच्छे से और समझा देता हूँ। तो इसको हम कर देते हैं अभी इरेज, और फिर मैं आपको एक बार और बताता हूँ ताकि आपकी सारी कन्फ्यूजन क्रिएट यहाँ पे हट जाए। तो देखिए class और ऑब्जेक्ट आखिर है क्या, तो ये है हमारी एक टेबल। यहाँ पे मैंने इस तरह से टेबल्स बनाए, टेबल तो आप सबने देखी हुई है। इस टेबल का मैंने एक नाम दिया, मैं एग्जांपल के लिए मान रहा हूँ इसको ए। तो जैसे मैंने वहाँ पे बनाई थी एक class, क्या बनाई थी, class ए, ऐसे यहाँ पे एक class मतलब टेबल हो गई ए। अब इसकी मैंने बनाई बॉडी, जैसे कि इसकी एक बॉडी है अपने आप में। फिर इसके बाद इसमें मैंने कुछ एट्रीब्यूट डिफाइन किए। एट्रीब्यूट मतलब उसकी प्रॉपर्टीज या उसके गुण। जैसे कि मैंने यहाँ पे डिफाइन किया नंबर, जो कि नंबर को रखता है। मैंने यहाँ पे डिफाइन किया मान लीजिए नेम, यहाँ पे मैंने डिफाइन किया एज, यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर, ठीक है। यहाँ पे मैंने कुछ और ऐड कर दिया, जैसे मान लिया उसकी फ़ीस, और यहाँ पे उसकी एग्ज़ाम फ़ीस, और फिर यहाँ पे एक और कॉलम ऐड कर दिया मैंने, यहाँ पे मैं लिख दिया उसके टोटल फीस। तो अब देखिए ये जो है ना, इस पूरे को बोलते हैं class, नंबर, नेम, एट, इन्हें बोलते हैं हम क्या, एट्रीब्यूट्स। क्या बोलेंगे, एट्रीब्यूट्स। एट्रीब्यूट्स बोलेंगे या फिर इन्हें क्या बोलेंगे हम, फील्ड, ठीक है, या हमें एक ही मेंबर। तो यहाँ पे ये चीज़ कैसे डिफाइन होती है, जैसे कि नंबर है तो हम डिफाइन करेंगे इंट नंबर, ठीक है। अब नेम है, नेम किस टाइप का कैरेक्टर यानी कि string, तो आप यहाँ पे string ले सकते हैं डायरेक्ट, या फिर मैं यहाँ पे एक अरे डिक्लेयर कर देता हूँ, इसे नाम ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी का होगा, तो ये इसका नाम दे देंगे हम नेम, यहाँ पे नेम लिखेंगे, है ना। फिर उसके बाद एज, एज के लिए बता देंगे इंट एज, फिर उसके बाद हम देंगे इंट कॉन्टैक्ट नंबर। तो आप समझ गए ना मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, ये देखिए। तो इस तरह से हम डिक्लेयर कर रहे हैं। अभी मैंने क्या डिक्लेयर की थी बाहर पीछे programming में, इंट ए कोमा बी। इसका अंदर ये था कि मैंने एक टेबल बनाई इस तरीके से, इसका नाम दिया ए और इसके अंदर बस दो ही वैल्यू थी, ए और बी, बस हो गया। तो ये क्या थे एट्रीब्यूट्स। अभी मेरे केस में ज़्यादा एट्रीब्यूट्स हैं। अब इसके अंदर वैल्यू तो रखना ही है, तो मैंने वैल्यू रखी थी इसके अंदर फाइव और फोर। वो कैसे रखी थी मैंने, प्रोग्राम के थ्रू। प्रोग्राम थ्रू मतलब इसके बाद मैंने क्या किया, अपना मेन प्रोग्राम बनाया वॉइड मेन। और वॉइड मेन प्रोग्राम बनाने के बाद मैंने क्या बनाया, इसके अंदर एक ऑब्जेक्ट। कैसे बनाया, ए का ऑब्जेक्ट बनाया ओ वन। तो ओ वन कैसे काम करेगा, तो आप ऐसा मान लेंगे कि यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ, ऑब्जेक्ट इसका नाम क्या था ओ वन। फिर ओ वन से, ओ वन से जैसे कि यहाँ पर ओ वन, तो ओ वन से ए की वैल्यू डिफाइन की, कैसे कि ओ वन डॉट ए की वैल्यू कितनी हो जाए फाइव, तो ओ वन से ए की वैल्यू कितनी हो गई फाइव, फिर ओ वन से बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी फोर। इस तरह से डेटा टेबल्स के फॉर्म में स्टोर हो रहा है, ऐसा आप समझ सकते हैं। ऐसे यहाँ पे मान लो मुझे नेम रखना है, तो मुझे इस class का एक ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। वो कैसे बनेगा, ए और ऑब्जेक्ट का नाम दे दिया मान लो मैंने एक्स, ठीक है। अब मैं बोलूँगा X dot name, X dot name equal, अब जो भी नाम देना हो, जैसे मान नाम दे दिया राज, हो गया। तो यहाँ पे क्या जाएगा राज। इस ऑब्जेक्ट से इधर पूरे डेटा फिल्ड हो जाएंगे। इस ऑब्जेक्ट का नाम क्या रखा मैंने एक्स। अब मुझे दूसरी डेटा फील्ड करनी है, तो यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बनाए ना, कोमा लगा हम एक और ऑब्जेक्ट बना लेंगे ओ टू। अब ओ टू से, ओ टू से ए की वैल्यू अलग डिफाइन कर सकते हैं हम यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से जो भी देना हो। तो इसका क्या हो जाएगा ऑब्जेक्ट ओ टू। फिर ऐसे O three, O four, O five, ऐसा हम जितने चाहो उतने डेटा स्टोर कर सकते हैं, लेकिन एट्रीब्यूट्स वही रहने वाले हैं जो ऊपर है। तो यही तो फायदा होता है class और objects में कि आप एक बार मेंबर्स डिक्लेयर कर दें, मेथड डिक्लेयर कर दें। अभी ये टोटल क्या एक मेथड है, क्योंकि इस फीस में जैसे ये मान लो ढाई सौ रुपये फीस है, ये दो सौ रुपये फीस है, इसको जोड़ने से हमारे पास यहाँ फीस आएगी चार सौ पचास। तो ये एक मेथड है, है तो ये भी एट्रीब्यूट, बट ये क्या मेथड है, ये इन दोनों को जोड़ता है। मान लो ये फीस नहीं ए लिखा है और ये बी लिखा है, तो मेथड क्या बनेगी ए प्लस बी। तो इसके अंदर मेथड्स भी होते हैं, अभी हम आगे सीखने वाले हैं मेथड कैसे बनती है। मेथड मतलब फंक्शन, जो हम सीख भी चुके हैं, इसके अंदर कैसे बनाते हैं वो देखना है। तो अब आपको क्लियर हो रहा है कि class और ऑब्जेक्ट कैसे काम कर रहे हैं। तो ये ऑब्जेक्ट है, इनकी मदद से डेटा को एक्सेस किया जाएगा। ऊपर ये फील्ड है यानी एट्रीब्यूट्स, और बीच में क्या है डेटा वैल्यू। इनको हम कैसे डिक्लेयर करते हैं, तो आप class का नाम देंगे, फिर उसके बाद आप नंबर, नेम, एज, कॉन्टैक्ट, ये सब क्या है उसके मेंबर्स हैं। फिर इनको वैल्यू तो देना होगा, तो इनको ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे प्रोग्राम के अंदर इस तरीके से, जितने चाहो उतने ऑब्जेक्ट क्रिएट कर सकते हैं और इनको वैल्यू असाइन कर सकते हैं इस तरीके से। चलिए अब हम बात कर लेते हैं टर्बो के अंदर एक प्रोग्राम बना के, और भी कंफ्यूजन होंगे क्लियर हो जाएंगे। जो हम करते हैं वही सब हम कर लेते हैं फिर से प्रोग्राम के अंदर।
यहाँ तक तो सब कुछ वैसे ही है। अब हमें क्या करनी है, class क्रिएट करनी है यहाँ पे। तो मैंने इसका नाम दिया class. class का नाम कुछ भी दे सकते हैं। उधर मैंने ए माना था class का नाम, तो उधर भी ए ही मान लेते हैं। बाकी आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, जैसे कि नाम दे देंगे आप class का, आ, सम के लिए बना रहा तो सम नाम दे सकते हैं, कोई मैसेज प्रिंट करने के लिए बना तो मैसेज नाम दे सकते हैं। मैंने ए नाम दे दिया, ए नाम से मैंने class बनाई और इस class को मैंने कर दिया क्लोज। इसके अंदर मैंने वेरिएबल डिक्लेयर किए इंट ए कोमा बी, दो ही वेरिएबल डिक्लेयर किए, हो गया। ठीक, अब हम क्या करेंगे यहाँ पे, अभी हमने क्यों की इसकी बात भी हम आगे करने वाले हैं, तो ए भी कर दिया हमने। अब इसका हम ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं, ए स्पेस ऑब्जेक्ट का नाम कुछ भी दे देंगे, मैंने ओ वन दे दिया और टर्मिनेट हो गया। अब ओ वन से, ओ वन से मैंने क्या किया, डॉट लगा के ए की वैल्यू को असाइन किया फाइव और ओ वन डॉट बी की वैल्यू का असाइन किया सिक्स, टर्मिनेट, टर्मिनेट कर देंगे दोनों को। और फाइनली अब हम क्या करेंगे, सी आउट प्रिंट कर देंगे। अब आप चाहो तो अलग से एक तीसरा वेरिएबल बनाकर O one, O one dot A plus O one dot B ऐसा लिख सकते हैं और सी को ऊपर डिफाइन कर देंगे हम इंट सी, ठीक है। और फिर बाद में आप डायरेक्ट सी को प्रिंट करा सकते हैं या आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, जैसा मैंने अभी आपको पीछे समझाया था, इस तरीके से हो गया। ठीक है, इसको चेक करेंगे हम, एरर्स तो नहीं आ रहे, तो रन पर जाते हैं, कंपाइल, छः एरर आ रहा है, इन छः एरर्स को दूर करेंगे। और एरर सिंपल है कि मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, यहाँ पर मैंने इसको पब्लिक डिक्लेयर नहीं किया है। सबसे पहले मुझे इसे पब्लिक डिक्लेयर करना पड़ेगा। इसका आप चेक करेंगे, दो एरर्स आ रहे हैं, ये बोल रहा है टू मैनी डिक्लेरेशन, क्यों? क्योंकि इसे टर्मिनेट करना होता है, ये भी मैंने नहीं किया। अब ठीक है, अब एरर चेक करेंगे, एक एरर आ रहा है, सी आउट गलत लिखा हो गया, इसको हम सही करेंगे। सी आउट तो सही लिखा है मैंने यहाँ पे, सी लैंग्वेज की I O S T R E A M, C का याद हो चुका है इसलिए गलती से वही लिखा हो गया, आई स्ट्रीम डॉट एच लिख देते हैं। अब ठीक है, अब देखिए कोई एरर नहीं, कंट्रोल एफ नाइन, देखिए इलेवन आंसर आ गया। यहाँ पे आउटपुट तो कोई दिक्कत नहीं है, बस वर्किंग स्टाइल को समझना है। तो class ए हमने क्रिएट की, ठीक है, उसके दो मेंबर बनाए ए बी। तो आप दिमाग में इमेज ऐसी बनाइए कि ए नाम से एक टेबल बन चुकी है, इसके अंदर दो कॉलम हो गए ए और बी, ठीक है, दो कॉलम्स हो गए ए और बी जिनकी वैल्यू ए और बी नाम है। फिर मैंने क्या किया, उसका एक ऑब्जेक्ट बनाया ओ वन, ओ वन से हम ए को एक्सेस कर रहे हैं, तो ओ वन ए में वैल्यू रखी फाइव और ओ वन से बी में वैल्यू रखी सिक्स। ओ टू से आप दूसरी वैल्यू भी रख सकते हैं इसके अंदर बिना दूसरे कोई मेंबर्स बनाए। ओ टू डॉट ए इसकी वैल्यू रख दी हमने सिक्स या सेवन, टर्मिनेट, और आप बीम में भी वैल्यू रख सकते हैं इसी तरीके से। तो आप ऐसे बहुत सारे डेटा जब होते हैं तो आप ऐसी class और ऑब्जेक्ट बना के उनको एक्सेस कर पाते हैं, क्योंकि आप डायरेक्टली करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी। और यहाँ पे आपको एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना पड़ेगा, कोमा ला के ओ टू, तो आप कोमा ला के जितने चाहो उतने ऑब्जेक्ट क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। अब चूंकि दोनों ऑब्जेक्ट हैं तो हम दो डेटाओं की वैल्यू रख रहे हैं। जैसे स्टूडेंट एक class है, स्टूडेंट के अंदर कई सारे स्टूडेंट्स objects हो गए, तो अब हर एक स्टूडेंट की अपनी प्रॉपर्टीज़ होंगी। तो प्रॉपर्टीज़ क्या होंगी वो ऊपर लिखते हैं, जैसे कि स्टूडेंट का नाम, स्टूडेंट की एज, स्टूडेंट की एजुकेशन, या जो भी स्टूडेंट के बारे में होगा, father name, mother's name, address, ये स्टूडेंट की प्रॉपर्टीज़ हैं। अब पर्टिकुलर एक स्टूडेंट की बात करेंगे तो वो ऑब्जेक्ट होगा, जैसे कि ओ वन मतलब कि राम का नाम, राम की एज, राम का फादर नेम, राम का मदर नेम, एक हो गया। फिर दूसरा जाएगा सतीश का फुल नेम, सतीश की मदर्स नेम, सतीश के फादर नेम, तो दूसरा ऑब्जेक्ट हो गया। तो यहाँ ऑब्जेक्ट कैसे क्रिएट होगा, राम, सतीश, मुकेश, फिर उसके बारे में उसकी हर एक प्रॉपर्टीज हम डिफाइन कर देंगे अलग अलग तरीके से। लेकिन ये जो हमने ऊपर मेंबर क्रिएट किए हैं ये एक ही बार रहेंगे एट्रीब्यूट्स, बट ये ऑब्जेक्ट बढ़ते जाएंगे, वैल्यूज ऐड होते जाएंगे, काम ज़्यादा आसान हो जाएगा। बाद में हम इनके आधार पर उनसे कुछ भी प्रोसेस करवा सकते हैं। तो उम्मीद आपको ये वाला प्रोग्राम समझ में आएगा। यहाँ पे हमने सीखा class और ऑब्जेक्ट कैसे क्रिएट करते हैं। आने वाले वीडियो में हम मेथड क्रिएट करना सीखेंगे class के अंदर। Thanks for watching.